अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि लोकसभा और राज्यसभा से महिला आरक्षण बिल पास हो चुका है। और लोकसभा की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इसमें कितनी सीटें हैं टोटल, 543 देखने को मिलेंगी। राज्यसभा में कितनी है? 245 देखने को मिलेंगी। और देखिए बिल, विधेयक और अधिनियम में फर्क होता है। जब कोई प्रस्ताव राज्यसभा और लोकसभा में आता है तो उसे आप लोग बिल या विधेयक कहते हैं। और जब आप देखिए राज्यसभा लोकसभा से पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति साहब की सहमति मिलती है, हस्ताक्षर होते हैं, वो कानून बन जाता है, यानी कि वो अधिनियम बन जाता है। तो महिला आरक्षण बिल में है क्या, विधेयक में ये क्या कहता है, इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और जो लोग इसका पक्ष ले रहे हैं उनके अपने तर्क क्या हैं, उन तर्कों को भी देखेंगे। जो लोग विरोध कर रहे हैं उस विरोध की क्या बातें हैं, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और आप देखते हैं कि संसद की बात करें तो आप देखते हैं भारत की संसद भारतीय गणराज्य का सर्वोच्च विधायी निकाय है और यही आप देखते हैं कि सब कुछ कानून बनते हैं आपके। तो संविधान विधेयक ये 128वां विधेयक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। किस नंबर का है? 128वां है ये, एक क्रम आपको याद रखना है। और आप लोग देखते हैं कि अधिनियम संविधान संशोधन विधेयक की तुलना में कम देखने को मिलते हैं, क्योंकि हर विधेयक पास हो जाए राज्यसभा लोकसभा से ये संभव नहीं हो पाता है, तो कई बार आप देखते हैं कि वो बीच में ही रह जाते हैं। विधेयक 2023 लोकसभा राज्यसभा द्वारा सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। नारी शक्ति बंधन अधिनियम के रूप में पेश यह विधेयक लोकसभा और राज्य विधानसभा में एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित करने का लक्ष्य रखता है। और आप सब जानते हैं कि देखिए आधी आबादी हमारी महिलाओं की है, और आप खुद सोच के देख लीजिए, अगर आधी आबादी को उनके अधिकार ना मिले, उनकी हिस्सेदारी ना मिले, तो हम लोग कहाँ आगे बढ़ पाएंगे, समाज कहाँ आगे बढ़ पाएगा, देश कहाँ आगे बढ़ पाएगा। और आप लोग हमेशा कहते हैं ना कि एक रथ के दो पहल दो पहिए हैं, कौन? महिला और पुरुष। अब आप देखिए एक पहिया मजबूत रख दीजिए, उसे एक को मजबूत करिए और दूसरे को छोड़ दीजिए, कहाँ क्या होगा, रथ चल पाएगा? बिल्कुल नहीं। तो अच्छी बात है। और आप देखिए महिलाओं की क्या परेशानियां हैं, किस तरह से समस्याएं उनकी समाधान हो सकता है, इन्हें महिलाएं ही समझती हैं बेहतर, तो उन्हें हक मिलना चाहिए। और विधेयक की मुख्य बातें देखें तो महिलाओं के लिए आरक्षण, यह विधेयक लोकसभा और राज्य विधानसभाओं और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभा में कुल सीटों की लगभग एक तिहाई सीटें आरक्षित करने का प्रावधान करता है। लोकसभा और राज्य विधानसभा में एससी और एसटी, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों पर भी यह प्रावधान लागू होगा।
आरक्षण का प्रभावी होना, तो इस विधेयक के लागू होने के बाद आयोजित होने वाली जनगणना के प्रकाशन के उपरांत यह आरक्षण प्रभावी होगा और नवीन जनगणना के आधार पर महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित करने के लिए परिसीमन किया जाएगा और यह आरक्षण आरंभ में पंद्रह वर्ष की अवधि के लिए प्रदान किया जाएगा। हालांकि संसद द्वारा निर्मित एक विधि के माध्यम से इसे आगे के लिए भी जारी रखा जा सकेगा। और आप देखते हैं कि अभी जनगणना 2021 की ही नहीं हुई है और परिसीमन कब होगा, तो कहा जा रहा है कि 2024 में लगभग ये लागू नहीं हो रहा है। अब देखते हैं कि क्या होता है आगे, और हो सकता है 2029 में लागू हो या आप देखते हैं कि उसके बाद लागू हो, ये तो वो देखने लायक होगा। सीटों का रोटेशन देखें तो संसद द्वारा निर्मित एक विधि द्वारा निर्धारित आधार पर महिलाओं के लिए आरक्षित सीटों का प्रत्येक परिसीमन के बाद रोटेशन किया जाएगा और इसमें बदलाव होता रहेगा। भारतीय राजनीति में महिलाओं के लिए आरक्षण की पृष्ठभूमि देखें तो राजनीति में महिलाओं के लिए आरक्षण का मुद्दा लंबे समय से विमर्श का अंग रहा है और जिसके चिन्ह भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में ढूंढे जा सकते हैं। 1931 में ब्रिटिश प्रधानमंत्री को लिखे अपने पत्र में तीन महिला निकायों द्वारा नए संविधान में महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त रूप से जारी किए गए आधिकारिक ज्ञापन को प्रस्तुत करते हुए महिला नेत्री बेगम शाह नवाज सरोजिनी नायडू ने कहा था कि किसी भी प्रकार के अधिमान्य व्यवहार की तलाश करना राजनीतिक स्थिति की पूर्ण समानता की भारतीय महिलाओं की सार्वभौमिक मांग की अखंडता का उल्लंघन करने के समान होगा। महिलाओं के लिए राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना ने वर्ष 1988 में अनुशंसा की थी कि महिलाओं को पंचायतों से लेकर संसद के स्तर तक आरक्षण प्रदान किया जाए और इस अनुशंसाओं ने तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन के ऐतिहासिक अधिनियम का मार्ग प्रशस्त किया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा आप देखते हैं कि पंचायतों में पंचायतों की बात होती है और चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर निकायों के लिए है, जहां सभी राज्य सरकारों के लिए पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित करने और पंचायती राज संस्था संस्थाओं एवं शहरी स्थानीय निकायों में के सभी स्तरों पर अध्यक्ष और प्रमुख के पदों पर एक तिहाई आप देखते हैं कि सीटें आरक्षित सीटें आरक्षित करने का अधिदेश दिया है। महिलाओं के लिए आरक्षित इन सीटों में से एक तिहाई सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की महिलाओं के लिए आरक्षित। राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण नीति 2001 में कहा गया कि उच्च विधायी निकायों में भी आरक्षण पर विचार किया जाएगा। और मई 2013 में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने महिलाओं की स्थिति पर विचार करने के लिए एक समिति का गठन किया और जिसने स्थानीय निकायों, राज्य विधानसभाओं, संसद, मंत्रिमंडल स्तर और सरकार के सभी निर्णयकारी निकायों में महिलाओं के लिए कम से कम 50% सीटें का आरक्षण सुनिश्चित करने की अनुशंसा की। और आप देखिए 2015 में भारत में महिलाओं की स्थिति पर रिपोर्ट में दर्ज किया गया कि राज्य विधानसभाओं और संसद में महिलाओं का प्रतिनिधित्व निराशाजनक बना हुआ है और इसने भी स्थानीय निकायों, राज्य विधानसभाओं, संसद, मंत्रिमंडल स्तर, सरकार के सभी निर्णयकारी निकायों में महिलाओं के लिए कम से कम 50% सीटें आरक्षित करने की सिफारिश की है। अब आप देखिए दो हज़ार 2019 में जो लोकसभा चुनाव हुए थे उसमें आप देखिए 543 सीटों में से केवल 78 महिलाएं चुनी गई थी। आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति है आधी आबादी की। अब आप देखिए जो लोग इसका पक्ष ले रहे हैं उनके क्या तर्क हैं, वो क्या बातें कहते हैं। लैंगिक समानता की बात करते हैं। राजनीति में महिलाओं का उपयुक्त उपयुक्त प्रतिनिधित्व लैंगिक समानता की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम होगा। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 के अनुसार भारतीय राजनीतिक सशक्तिकरण के मामले में 146 देशों की सूची में भारत 48वें स्थान पर है। और आप लोग आंसर राइटिंग करते हैं, निबंध लिखते हैं, तब आप लोग ये आंकड़े वहां बता सकते हैं आप लोग। और सरकार की तरफ से जो पहल की जाती है महिलाओं के लिए वो भी वहां बता सकते हैं, उल्लेख कर सकते हैं। और इस रैंक के बावजूद उसका स्कोर 0.267 के अंतर निम्न स्तर पर था। इस श्रेणी में सबसे रैंकिंग वाले कुछ देशों का स्कोर इससे बहुत बेहतर है। उदाहरण के लिए आइसलैंड चले जाइए, 0.874 के स्कोर के साथ पहले स्थान पर, जबकि बांग्लादेश 0.546 के स्कोर के साथ नौवें स्थान पर है। और ऐतिहासिक रूप से क्रम कम प्रतिनिधित्व की बात करें तो लोकसभा में महिलाओं की संख्या पहली लोकसभा में 5% से बढ़कर सत्रहवीं में 15% हो गई, लेकिन यह संख्या अभी भी बहुत कम है। पंचायत में महिलाओं के लिए आरक्षण के प्रभाव के बारे में 2003 में एक अध्ययन से पता चला कि आरक्षण नीति के तहत निर्वाचित महिलाओं ने महिलाओं से संबंधित सार्वजनिक हित या पब्लिक गुड्स में अधिक निवेश किया है इसमें। और कार्मिक लोक शिकायत एवं विधि और न्याय संबंधी स्थायी समिति 2009 ने पाया कि स्थानीय निकायों में महिलाओं के लिए सीटें के आरक्षण ने उन्हें सार्थक योगदान देने में सक्षम बनाया। महिलाओं का स्व प्रतिनिधित्व और स्व निर्णय का अधिकार। यदि किसी समूह को राजनीतिक व्यवस्था में अनुपातिक रूप से प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं होता है तो नीति निर्माण को प्रभावित करने की उसकी क्षमता सीमित हो जाती है। महिलाओं के विरुद्ध भेदभाव के सभी रूपों के उन्मूलन पर कन्वेंशन निर्दिष्ट करता है कि राजनीतिक और सार्वजनिक जीवन में महिलाओं के विरुद्ध भेदभाव को समाप्त किया जाना चाहिए। विभिन्न सर्वेक्षणों से पता चलता है कि पंचायती राज की महिला प्रतिनिधियों ने गांव में समाज के विकास एवं समग्र कल्याण की दिशा में सराहनीय कार्य किया है और उनमें से आप देखिए कई निश्चित रूप से बेहद स्तर पर कार्य करने की इच्छा भी रखती हैं, लेकिन पिछले राजनीतिक संरचना में उन्हें विभिन्न चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। विविध परिप्रेक्ष्य, तो एक अधिक विविधतापूर्ण विधानमंडल विधानमंडल जिसमें महिलाएं उल्लेखनीय संख्या में शामिल हों, निर्णय लेने की प्रक्रिया में व्यापक दृष्टिकोण का प्रवेश करा सकता है। यह विविधता बेहतर नीति निर्माण और शासन की ओर ले जा सकती है। महिलाओं का सशक्तिकरण, तो राजनीति में महिला आरक्षण विभिन्न स्तरों पर महिलाओं को सशक्त बनाता है। यह न केवल आधिकारिक महिलाओं को राजनीति में भाग लेने के लिए प्रोत्साहन करता है, बल्कि महिलाओं को अन्य क्षेत्रों में भी नेतृत्व की भूमिका निभाने के लिए प्रेरित करता है। महिला संबंधी मुद्दों को बढ़ावा, राजनीति में सक्रिय महिलाएं प्रायः उन मुद्दों को प्राथमिकता देती हैं और उनकी वकालत करती हैं जो महिलाओं को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती हैं, जैसे लिंग आधारित हिंसा, महिलाओं का स्वास्थ्य, शिक्षा एवं आर्थिक सशक्तिकरण। उनकी उपस्थिति से नीतिगत विमर्शों में इन मुद्दों को प्राथमिकता प्राप्त हो सकती है।
रोल मॉडल, तो राजनीति में सक्रिय रूप से महिला नेत्रियां बालिकाओं के लिए रोल मॉडल के रूप में कार्य कर सकती हैं, जिससे उन्हें विभिन्न क्षेत्रों में नेतृत्व की भूमिका की आकांक्षा रखने के लिए प्रोत्साहन किया जा सकता है। राजनीति में प्रतिनिधित्व रूढ़िवादिता को तोड़ सकता है और प्रभावी पीढ़ियों को प्रेरित कर सकता है। उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सतहत्तर तक भारत की पहली और एकमात्र महिला प्रधानमंत्री के रूप में कार्यरत रही इंदिरा गांधी और भारत की दूसरी महिला विदेश मंत्री इंदिरा गांधी के बाद रही सुषमा स्वराज ने देश की बालिकाओं के लिए ऐसे ही रोड, रोल मॉडल प्रस्तुत किए हैं। और आप लोग देखिए, आजादी के बाद से अभी तक एक महिला प्रधानमंत्री हुई हैं, बोल इंदिरा गांधी। अब देखिए इसके विपक्ष में क्या तर्क दिए जा रहे हैं जो लोग विरोध कर रहे हैं, तो उनका कहना है कि महिला, महिलाएं जाति समूह की तरह किसी सजातीय समुदाय नहीं है, इसलिए जाति आधारित आरक्षण के लिए जो तर्क दिए जाते हैं वे महिलाओं आरक्षण के पक्ष में नहीं दिए जा सकते हैं। महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित करने का कुछ लोगों द्वारा इस आधार पर विरोध किया जा रहा है कि ऐसा करना संविधान में शामिल समता के अधिकार की गारंटी का उल्लंघन है। उनका दावा है कि यदि आरक्षण लागू हो हुआ तो महिलाएं योग्यता के आधार पर प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाएंगी और जिससे समाज में उनका दर्जा कमतर हो जाएगा। अब आप देखिए इस विधेयक के कार्यान्वयन की राह में चुनौती क्या है। एक तो सबसे पहले परिसीमन संबंधी मुद्दे, परिसीमन किए जाने के बाद ही महिला आरक्षण लागू हो सकेगा, जबकि परिसीमन की प्रक्रिया अगली जनगणना के प्रासंगिक आंकड़े प्रकाशित होने के बाद ही शुरू हो सकेगी। क्योंकि अगली जनगणना की तिथि अभी पूर्णतः अनिश्चित है, इसलिए परिसीमन की कोई बात दुगनी अनिश्चित है। अब आप देखिए, वही तो कह रहा हूं, बड़ा मुश्किल है, हो गया पास। विधेयक से संबंधित ओबीसी का मुद्दा, पिछड़ा वर्ग का मुद्दा। तो आप देखिए महिला आरक्षण विधेयक लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित के लिए 33% सीटें आरक्षित करता है, लेकिन इसमें अन्य पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए कोई कोटा शामिल नहीं है। और गीता मुखर्जी समिति ने महिला आरक्षण को ओबीसी तक विस्तारित करने की सिफारिश की थी ये उन्नीस सौ छियानवे में। और आप देखिए इसका लेकर विरोध भी कर रहे हैं ओबीसी के नेता। महिला प्रतिनिधित्व को प्रभावी ढंग से कैसे साकार किया जा सकता है? स्वतंत्र निर्णय को सुदृढ़ करना, एक स्वतंत्र निगरानी प्रणाली या समितियां स्थापित की जानी चाहिए जो पारिवारिक सदस्यों द्वारा महिला प्रतिनिधियों की निर्णय लेने की प्रक्रिया को प्रभावित करने पर स्पष्ट रूप से रोक लगाएं। अभी आप देखते हैं महिला भली बन जाए, आप देखते हैं सांसद विधायक, लेकिन उनके पति पूरा आप देखते हैं देखभाल करते हैं, या बेटे बेटी बनी तो उनके पिताजी करते हैं, तो ये सब आप देखते हैं। पितृसत्तात्मक मानसिकता के प्रभाव को कम कर इसे प्रभावित प्रवर्तित किया जा सकता है। जागरूकता और शिक्षा की वृद्धि की बात होती रहती है। आप देखते हैं कि महिलाओं को उनके अधिकारों और राजनीति में उनकी भागीदारी के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करना आवश्यक है। शैक्षिक कार्यक्रम और जागरूकता अभियान महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी बढ़ाने में मदद कर सकती है। लैंगिक आधारित हिंसा उत्पीड़न को संबोधित करना, लिंग आधारित हिंसा उत्पीड़न राजनीति में महिलाओं की भागीदारी की राह की बड़ी बाधाएं। नीतिगत एवं विधिक उपायों के माध्यम से इन मुद्दों को संबोधित करने से राजनीति में महिलाओं के लिए एक सुरक्षित और अधिक समर्थनकारी माहौल तैयार हो सकता है। चुनावी प्रक्रिया में सुधार की भी बात हो रही है। तो आप देखिए अधि अधिमान्य मतदान प्रणाली शुरू करने जैसे सुधारों के माध्यम से अधिकाधिक महिलाओं का निर्वाचन सुनिश्चित होगा, जिससे राजनीति में महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ाने में मदद मिल सकती है। ये भारतीय राजनीति में महिलाओं की संख्या बढ़ाने के कुछ उपाय मात्र हैं। दीर्घकालिक परिवर्तन को प्रभावी करने के लिए एक बहुआयामी रणनीति की आवश्यकता है जो विविध चुनौतियों को हल कर सकते हैं एक तरह से। तो इस तरह से आप देखेंगे ये कहानी है महिला आरक्षण विधेयक की। अब आप देखिए इसके रिजल्ट क्या रहते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा और आने वाले वक्त का हम लोग इंतजार ही कर सकते हैं और करेंगे भी, देखेंगे क्या रहता है। आपका कोई और सवाल हो, सुझाव हो तो बता सकते हैं आप लोग, ठीक है। पढ़ते रहिए आप लोग।